हेलो फ्रेंड्स मेर नाम है स्वान गॉन तोलिया आज हम क्लास्टिक्स के एंसी आइट के चप्टर बहुंड पड़ रहे हैं जितका नाम है दा अर्थ इंदा सोले सिर्टम फ्रेंड्स चप्टर हम बेसिकली आर्थ और दूसरी वाड़ी के बार में जानेंगे तो फ्रेंड्स में बताये गया है कि कुछ जो स्टार होते हैं जाब रात में देखते हैं तो कुछ फ्लेकर करते हैं कुछ फ्लेकर नहीं करते हैं पर स्टार के पास खुद की लाइट होती काफ़ी बाग़ी मार्ट से गाफ़ी संसोल ने हब पता ईया कि जो मुन होता अब इसकी पोजिशन काफ़ है ककी यह जो होती जो हम जो पूर्ड़ने भाज या फिर फूल मून नाइट होती है उस में हमें जो मून होता काफ़ी, बढल पूरा चांद देखने को मिलता है और अम उससे कि रात जो कि 15 दिन में एक बार आती है एक महीने में उसमें चांद देखने को नहीं मिलता अब यसी जितने वह बृड़ी जासे की सन मून और बांगी सारी जो प्लेनेट्स ही म्यिवेडिस इन सबको थे वे एक स्टारई क्योंकि इसके माऍज भूग की लाइट है अब जो हम रात में देखते है तो बहुत सारे तारों से मिलते हैं वह वह बहुत से स्टार Fr it bre तो बनाते हैं उन्हें का जाता है यसे कि लोग को देखते हुए से लगते कि कोई बियर की शेप बन रहता है अगर उसे उन स्टार्स को connect किया जाए तो ऐसा ही एक इंडिया में भी मालब इंडिया ने भी एक कॉंसलेशन को नाम दिया इसका नाम है सबतरशी गया फिर सेवन मुद्लब मलब सबतरशी का मतलब है सेवन सेजिस साथ रिशियों का नाम हो गया है डरान यातनि में लोग जो डार्शन पता क्ये करते दे वह this star के अगलते जो नोट स्टार है वो नौट को इंडिकेट करता था इसको पोल्स स्टार भी किया जाता है कि कोडिक हमें सास्सें हैं पुइशन मे रहता है और जो हम आखानी से किसी विजाग की लोगेशन मलग जो पोल स्टार की लोगेशन है वो लोकेट कर सकते हैं सप्रिशी की है अब 1.1 में आपको देख रहा होगा कि अगर हमको इन इमेजनरी लेंट किसी पॉइंटर से ड्रॉ करते हैं तो हमारी आखें तो हम देखेंगे तो पोल स्टार्ग पर जाती है यह पुश्टार के एंदु में धुरुतारा भी कहा जाता है कुछ स्टिलिस्ट्रग बॉर्डि के पास अपनी हीट और नहीं होती वह दूसरी मतल्ट स्टार्स की लाइट से ही उनके पास लाइट पहुंसती है उन्हें प्लैंट्स का जाता है अब बड़्ड प्लैंट है वह ग्रीक वर्ड लैंटाई साया इसके मलब होता है ओंडरर्ण जो एर्थ है वो वो प्लेनेट इसमेम रहते हैं यह सब यह कुछ नियरेस्ट प्लेनेट में से एक है तीसरे नम्मर पर सबस्ते नियरेस्ट प्लेनेट आई है है इसके असे का जाता है मून उसका नेचुал सैटलाइट है जो किसी भी प्लेनेट के अराउंड गुंता है चक्कर लगाता है जैसे कि बागी प्लेनेट्स अर्थ की चक्कर लगाते हैं अब एक इंटरस्टन फैक्ट दिया हुगा है कि जूपीटर सेटन और यूरेनस के पास उनकी रिंग्स बनी हुई है यह दिक्स आखाली से देख सकते हैं अगर हमारे पास कोई पारफल टेलिस्कोप होता हुग अब सोलर सिस्टम सोलर सिस्टम में सन है आप लैनेट्स है सैटलाइट्स है कुछ स्रेलिस्टिकल बॉड़ी जैने अस्टेरोइट्स अ मेटिरोड्स भी खा जाता है यहां पर आपक जो सन है यह सन पूरी सोलर सिस्टम को सेंटर है यह बहुत ही बड़ा है और एक्स्ट्रीमली हॉड गैजिस से यह बना हुआ है यह पुलिंग फोर्स की तरह काम करता है जो पूरी सोलर सिस्टम को भांद के रखती है सन एक अल्टिमेट सोर्स है हीट का लाइट का पूरी सोलर सिस्टम में बट यह जो बहुत जोड़ता हीड है वह मैं इसलिए पील नहीं होती कि कहने को तो हमारे बहुत ही नियरेस्ट है पर कि उसका डिस्टेंस अमसे बहुत जाला है और उसका डिस्टेंस मेजर किया गया ह कि 150 मिलियन किलोमीटर दूर है वह अर्थ से होगी काफी दूर ही होगी प्लैनेट्स आठ प्लैनेट है इन्हें और टक में रहा गया है उनकी डिस्टेंस को देखते हुए सबसे पहले आता है मरकरी फिर वीनस अर्थ मार्स जूपिटर सेर्टन यूरेनस और नेप्चुन य कीजी तरही का इन्हें याद रखनेगा ओ है एक सेंटेंस की तरह इन्हें याद रख लेनेगा जैसे माय वेरी एफिजेंट मदर जस्ट सब अस नट्स तो उनका फस्फस बर्ड आप याद कर लें और फिर आपको पूरा सोलर सिस्टम बार प्लैनेट्स प्लैने नेम याद जाता है और विट्स मरकर ही सबसे पास महसन के और उसे से एटी एट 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 लगते हैं अपना एक चक्कर लगाने में वीनस को अर्थ का ट्विन का जाता है क्योंकि उसका शेप और साइज बिल्कुल सिमिलर है अर्स से और तो याच्छ है अगस्त तक प्लूट तो दूसरी इसलेस्टिकल बोडी की तरह है जिसको वह जाता है सेरेस्ट टूथ टूथ यूवी 313 उनने का कि यह प्लाइट नहीं है यह डॉर्स प्लैनेट की केडिगरी में आता है तबसे इसको केंस्टिटर नहीं किया गया वरना 2006 से पहले प्लूटो भी सुले सिस्टम म कि अझारी में आता है अर्थ तीसरा सबसे नियरेस्ट्वरी प्लैनट है संग इसके साइज के तवर दिख़ाया ऑङए तो यह विद्ट नोब थोड़ा सा यह फ्लैट है गोने जाएट नीचे से सर्पेसि sự इसका इसलिए इसको इसकी शेफ नाने इसको गुर शेया है जी क पाई अप्ति होगी ऐसा माना जाता है लाइंटिस के दौरा अर्थ ना तो ज्यादा गरम है और ना ही ज्यादा ठंडा है उसका तेम पेज़े सही है यहां पर पानी है हवा है जो कि हमार सर्वाइबर के लिए बहुत ज्यादा सेंचल है इसी कोश्च रीजन की वयए से अर्थ बहुत ही यूनिक प्लैनेट है सोलर सिस्टम का और जो आउटर स्पेस है उससे अर्थ एक्दम ब्लू देखता है इसलिए से ब्लू प्लैनेट भी खा जाता है और ब्लू इसलिए दिखता है क्योंकि इसका जालता है 70% पार्ट पानी से अब दन मुण अर्थ के पास सब एक ही सेटल्राइट है उसको प्लैनेट वारे यह पूरी अर्थ का हमारे उसका एक चौता ही है असकते हैं यह मैं इतना बड़ा इसलिए लिखता है क्योंकि हमारे प्लेंट से बहुत ही जादा पास है इसका जो डीस्टेंस है वह ठीट एक 84,400 किलोमेटर दूर है वो हमसे अगर या इसका डिस्टेंस कंपेर करें संसे तो यह काफी पास है क्योंकि संस हमसे 150 मिलियन किलोमेटर दूर है अब जो चांद है मैंदा मून है वो अर्थ का चक्कर लगाता है 27 दिन में उसका एक शक्कर बुरा होता है अब इसी के वाएश से महीने भी चेंज होते हैं एक कॉंसेप्ट यह भी दिया गया है कि 27 दिन का पहले महीना हुआ करता था पर यह एक आदा आदा कॉंसेप्ट था उसके बाद उसके चेंज कर दिया गया जो मून है उस पर फेबरेवल कंडिशन्स नहीं है लाइफ को सबड़ करने के लिए यहां पर ना तो पानी है ना एर है कई बार बताए जाता है कि जान पर पानी देखा गया है पर ऐसा नहीं है इसमें माउंटेंज हैं प्लेंज और डिपरेशन्स बने हुएं सर्फिस पर कब अब आगे पढ़ते हैं में एस्टिट्रेट्स के बारे में स्टार्स प्लेंट्रोए सेट्लाइट्स के बाद छोटचोटी बाडीज हमें देखने में मिल जाती है उन्हें यस यह मार्स जूपिटर औरविट्स के पास में हूते हैं सब्सक्राइट्स के कि अगियो है कि अस्टियोःट्स प्लेंट्स का घृत थे जो की एक्सप्लोड होगा है twist साल पहले भालब पहले और प्लेट रहे हुए ऑपो फिर बाद में कीई गानट से ईक्सप्लोड होग और वो छोटी चोटे हिस्से हैं बढ़ गए और उसके जो छोटी-चोटे हिस्सेख्य होने आश्टेरोड का जाने लगा आप wszyscy जो छोटी-चोटी पीसिगां הוא ने अच्छा जाता है ये और आंदर समय XL आएंगे पर ये जो पर्रॉस्सेस हुती है यह friction की वैसे होती है और कभी कभी इस friction की वैसे यह आर्थ की surface में आने से पहले ही चल जाते हैं और कई कई बार कोई बड़ा meteorite होता है तो वो पूरी तरह से चल नहीं पाता और अर्थ के अंदर आ जाता है और काफी हम तक तबाई बचा देता है कट्टा कर देता है अर्थ से टकड़ा गया था अब चो हमारी galaxy है उसको अगर हम दूर से देखेंगे तो एकदम मिल्की मलब ऐसा लगता है कि कोई रिवर बह रही है तो उसे जो हमारे इंडियम है उनने तो नाम दिया था आकाश गंगा और जो जनरली नाम दिया जाता है हमारी galaxy को दिया जाता है milky way galaxy हमारे इस उनिवर्स में हजा मिलियंस ऑफ गैलेक्सी मलब बहुत सारी या लक्सी दें यहाँ तो इस फ्रेंड्स यह था इस सब्टर के बारे में इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्काव करें इस वीडियो से रिलेटेड आपकी जो भी कमेंट्स है आप मुझे से कमेंट सेक्षिन में पूच सकते हैं और आप मुझे इंस्ट्रागाम पर फॉलो कर सकते हैं और फेस्बॉक से भी आप मुझे से जो सकते हैं थैंक्यू